हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है BEST IN MARKET के एक और नए वीडियो पे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वहीं आप चाहो तो हमारी पुरानी वीडियोस को भी एक बार जरूर से चेक कर सकते हो। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ऑटोमोबाइल सेक्टर से रिलेटेड एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ के ऊपर। जैसे कि आप देख सकते हो, गवर्नमेंट ने पीएलआई स्कीम लॉन्च कर दी है और इस पीएलआई स्कीम से कई सारी कंपनीज को फायदा होने वाला है, लेकिन उनमें से कुछ कंपनीज स्टॉक मार्केट में ऑलरेडी लिस्टेड नहीं है। तो जो कंपनीज स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है उन सभी कंपनीज के चार्ट्स पर क्या एनालिसिस बन रही है, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले हम लोग इस न्यूज को कवर कर लेते हैं, जिसमें हमें ये समझना जरूरी है कि कंपनीज को किस टाइप की पीएलआई स्कीम मिलने वाली है। अब दोस्तों, जो पीएलआई स्कीम है उसका असली नाम है चैंपियंस ओईएम इंसेंटिव स्कीम और ये दो तरह के सेगमेंट के मैन्युफैक्चरर्स को दी जाएगी। पहला सेगमेंट होगा ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग का और सेकंड सेगमेंट होगा ऑटो कंपोनेंट्स मैन्युफैक्चरिंग का। अब जैसे कि आप दोस्तों यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो कि 20 एप्लीकेंट्स को सेलेक्ट किया गया है, मतलब 20 कंपनीज को सेलेक्ट किया गया है इस पीएलआई स्कीम के लिए, जिनमें लगभग पैंतालीस हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट सरकार करने के बारे में प्लान कर रही है, जिसमें कि 18% का जो इन्वेस्टमेंट होगा वो इन इंडस्ट्रीज के सप्लाई चेन को इंप्रूव करने के लिए सरकार करेगी। और जैसे कि आप देख सकते हो जो ऑटो कंपोनेंट्स में सरकार का इन्वेस्टमेंट होने वाला है वो 25,938 करोड़ का होगा और वहीं जो कंपनीज इलेक्ट्रिक व्हीकल के मैन्युफैक्चरिंग का काम करेगी उन्हें 18,100 करोड़ का और 10,000 करोड़ का इंसेंटिव दिया जाएगा। अब दोस्तों आप देख सकते हो कि 115 कंपनीज ने टोटली अप्लाई किया था इन पीएलआई स्कीम के लिए, जिसमें से केवल और केवल 20 एप्लीकेंट्स को ही सेलेक्ट किया गया है। और वहीं दोस्तों ये पीएलआई स्कीम हमें 1 अप्रैल 2022 से लागू होते हुए देखने को मिलेगी। अब इससे सीधा-सीधा जो फायदा मिलने वाला है वो व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग मतलब ऑटोमोबाइल सेक्टर को होगा और जो व्हीकल के कंपोनेंट्स बनाती है उन कंपनीज को होगा। और दोस्तों ये पीएलआई स्कीम आने वाले 5 सालों तक चलने वाली है, तो अगर इनमें से आपके पास ऑटोमोबाइल सेक्टर का कोई भी स्टॉक है तो उसे आप मिनिमम 5 साल तक होल्ड करने के बारे में प्लान कर सकते हो। अब दोस्तों इस पीएलआई स्कीम से जो मेन फायदा होगा वो इंडिया में ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग में और ऑटो कंपोनेंट्स मैन्युफैक्चरिंग की कैपेबिलिटीज को और भी ज्यादा बढ़ाने के लिए सरकार कर रही है। और यहाँ पर सरकार का एक और ऑब्जेक्टिव है जिससे आने वाले समय में हमें और भी ज्यादा एम्प्लॉयमेंट इस सेक्टर में बढ़ता हुआ देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों हम लोग ज्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए उन कंपनीज का नाम जान लेते हैं जिनको चैंपियंस ओईएम इंसेंटिव स्कीम मिलने वाली है। तो सबसे पहले हम उन कंपनीज के बारे में बात करेंगे जो फोर व्हीलर मैन्युफैक्चरिंग करेंगी, जिसमें सबसे पहला नाम Ashok Leyland, Eicher Motors, Ford India, Hyundai Motors, Kia India, Mahindra and Mahindra, PCA automobile, Pinnacle mobility, Suzuki Motors और टाटा मोटर्स। इसके बाद दोस्तों चैंपियंस ओईएम जो इंसेंटिव मिलने वाला है टू व्हीलर और थ्री व्हीलर मैन्युफैक्चरर्स को, उस लिस्ट में आता है Bajaj auto, Hero MotoCorp, Piaggio vehicle, TVS Motors. और उसके बाद दोस्तों जो नॉन ऑटोमोटिव ओईएम इंसेंटिव मिलने वाला है वो मिलने वाला है एक्सिस क्लीन मोबिलिटी को, बूमा इनोवेटिव को, एलएस प्राइवेट लिमिटेड को, हॉप इलेक्ट्रिक मैन्युफैक्चरिंग को, ओला इलेक्ट्रिक को, पावर हॉल व्हीकल को। तो एक तरह से ये देख करके आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा कि ये जो पीएलआई स्कीम थी ये उन सभी लोगों के लिए ओपन थी जो लोग ऑलरेडी एग्जिस्टिंग ऑटोमोटिव कंपनीज थी और इवन जो नए इन्वेस्टर्स थे उनके लिए भी ये पीएलआई स्कीम लॉन्च की गई थी। और वहीं दोस्तों सरकार का दो कंपोनेंट पर ज्यादा फोकस था, जो चैंपियंस ओईएम इंसेंटिव स्कीम है वो उन कंपनीज के लिए है जो बैटरी इलेक्ट्रिक व्हीकल फॉर्म करेंगी या तो हाइड्रोजन फ्यूल सेल से चलने वाली व्हीकल्स मैन्युफैक्चर करेंगी। और वहीं दोस्तों जो सेकंड इंसेंटिव स्कीम है जिसमें हम लोग ऑटो कंपोनेंट्स की बात कर रहे हैं, तो जो भी companies two wheeler, three wheeler, passenger vehicles और कमर्शियल व्हीकल के साथ साथ ट्रैक्टर्स के कंपोनेंट्स की मैन्युफैक्चरिंग करेंगी उनके लिए भी ये ओईएम इंसेंटिव स्कीम लाई गई है। वहीं दोस्तों सरकार के इस पीएलआई स्कीम को काफी ज्यादा सपोर्ट देखने को मिला है क्योंकि इस ओईएम स्कीम में कई सारे लोगों ने पार्टिसिपेट किया। जैसे कि आप जानते ही हो 115 एप्लीकेंट्स थे और इंडिया के बिजनेस ग्रुप्स के साथ साथ Korea, USA, Japan, Netherland, UK, Italy और फ्रांस के भी कई सारे बिजनेस ग्रुप्स ने इस पीएलआई स्कीम में अपना इंटरेस्ट दिखाया और जिसकी वजह से गवर्नमेंट की इस पीएलआई स्कीम को काफी ज्यादा सक्सेस मिली है। अब दोस्तों हम लोग इन कंपनीज के चार्ट्स को क्विक चेक कर लेते हैं कि हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल इन स्टॉक्स में निकल के आ रहे हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करेंगे टाटा मोटर्स में। टाटा मोटर्स में हमें बिग तेजी देखने को मिलेगी पाँच सौ छत्तीस रुपए के लेवल के ऊपर। वहीं दोस्तों इस स्टॉक में जो इमीडिएट बेसिस पे सपोर्ट निकल के आ रहा है वो आ रहा है फोर हंड्रेड फोर्टी रुपीज का। अगला स्टॉक है दोस्तों हमारा अशोक लेलैंड। अशोक लेलैंड में आपको जो तेजी देखने को मिलेगी वो वन फोर्टी टू रुपीज के ऊपर देखने को मिलेगी और जो इमीडिएट बेसिस पे इसमें सपोर्ट निकल के आ रहा है वो है वन हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ का और सेकंड सपोर्ट है वन हंड्रेड फाइव रुपीज़ का। अगला स्टॉक है दोस्तों हमारा मारुति सुजुकी का। मारुति सुजुकी में आपको नाइन थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़ के ऊपर बिग तेजी देखने को मिलेगी। इमीडिएट बेसिस पे इस स्टॉक में आपको जो सपोर्ट देखने को मिल रहा है वो मिल रहा है eight thousand three hundred sixty eight rupees पे। वहीं दोस्तों इस स्टॉक में जो सेकंड सपोर्ट निकल के आ रहा है वो आ रहा है seven thousand eight hundred forty four rupees का। तो इन लेवल्स को आप काफी ध्यान से नोट करके रख सकते हो। वहीं दोस्तों अगले स्टॉक की बात करें तो वो आता है महिंद्रा एंड महिंद्रा का। महिंद्रा एंड महिंद्रा के स्टॉक में दोस्तों जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल निकल के आ रहा है वो आ रहा है एट हंड्रेड रुपीज़ का। वहीं सेकंड सपोर्ट लेवल निकल के आ रहा है सेवन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ का। वहीं दोस्तों इस स्टॉक में जो आपको बिग तेजी देखने को मिलेगी वो मिलेगी नाइन हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ के ऊपर। तो अगर नाइन हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ के ऊपर आपको महिंद्रा एंड महिंद्रा का स्टॉक क्लोज करते हुए देखने को मिलता है तब आप इसमें एक फ्रेश लॉन्ग बना सकते हो। वहीं दोस्तों अगर हम लोग अगले स्टॉक की बात करें तो वो है आयशर मोटर्स का। आयशर मोटर्स के स्टॉक में दोस्तों जो इमीडिएट बेसिस पे सपोर्ट निकल के आ रहा है वो आ रहा है two thousand four hundred seventy one rupees का। वहीं दोस्तों सेकंड सपोर्ट जो निकल के आ रहा है वो आ रहा है two thousand three hundred fifty one rupees का। वहीं दोस्तों इस स्टॉक में बिग तेजी के लिए आपके स्टॉक को तीन हज़ार रुपए के ऊपर निकलना पड़ेगा। वहीं दोस्तों हमारा अगला स्टॉक है टीवीएस मोटर्स का। अगर टीवीएस मोटर्स का शेयर आपके पास है तो आपके लिए जो इमीडिएट बेसिस पे सपोर्ट निकल के आ रहा है वो आ रहा है फाइव हंड्रेड सेवेंटी फाइव रुपीज़ का। और इस स्टॉक में बिग तेजी के लिए इस स्टॉक को छह सौ नब्बे रुपए के लेवल को क्रॉस करना पड़ेगा। वहीं दोस्तों हमारी लिस्ट में सबसे आखिरी स्टॉक है बजाज ऑटो का। और बजाज ऑटो की बात करें तो ये स्टॉक पे जो इमीडिएट बेसिस पे सपोर्ट निकल के आ रहा है वो आ रहा है चौंतीस सौ रुपये का और सेकंड सपोर्ट निकल के आ रहा है बत्तीस सौ रुपये का। वहीं दोस्तों इस स्टॉक में जो बिग तेजी होगी वो आपको छत्तीस रुपये के ऊपर अगर ये स्टॉक निकलता है तब आपको देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों ये थे कुछ स्टॉक्स जिनको पीएलआई स्कीम से काफ़ी ज़्यादा फायदा होने वाला है। तो अगर इस लिस्ट में जितने भी स्टॉक्स हैं इनमें से कोई स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलूंगा एक और ऐसी वीडियो लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद।